Hello pink hearts, welcome back to my channel PinK CrusH. तो पहले एक चीज़ करना, वीडियो में जाने से पहले सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन है जो उसको प्रेस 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 जरूर करना ताकि नई आगे आने वाली वीडियो से आप नोटिफाई हो जाएंगे। तो जल्दी जल्दी शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो यहाँ मैंने स्किन केयर शुरू कर दिया है। पहले मैंने फेस मिस्ट अप्लाई किया था, अब मैंने फेस टोनर अप्लाई कर दिया है और ये है रोज़ हिप सीरम। तो ये होने वाला है karwachauth स्पेशल मेकअप लुक, क्योंकि आज karwachauth है तो सबको हैप्पी karwachauth, हाँ यही बोलते हैं ना। तो मेकअप स्टार्ट हो गया। पहले मैंने मॉइस्चराइज़र अप्लाई किया था, अब मैं प्राइमर अप्लाई कर रही हूँ। नेक्स्ट होगा I look. तो I look के लिए पहले मैं आईब्राउज को फिल इन करूँगी इस पैलेट से ब्लैक शेड लेके। तो ये एक ऑल इन वन पैलेट है, आप चाहो तो इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। वन फिफ्टी या two hundred something price range का है और बहुत सही है। और यहाँ मेरी आईब्राउज फिल इन हो गई है। अब मैं स्पूली की हेल्प से आईब्राउज को कोम करूँगी अच्छे से एंड थोड़ा शार्प दिखाएंगे आईब्राउज को, है ना, क्योंकि karwachauth स्पेशल ओकेज़न है तो अच्छे से तैयार होना तो बनता है। और यहाँ मैंने अच्छे से कर दिया है ब्लेंड, क्योंकि ब्लेंडिंग बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा मैटर करती है मेकअप में, ठीक है। तो अब I look start करते हैं। I look के लिए पहले कंसीलर अप्लाई करेंगे। ये कंसीलर बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है, आप परचेज़ कर सकते हो। एन वाई बे का है, वन फिफ्टी रुपीज़ का है। इन सब प्रोडक्ट के जो लिंक होंगे ना वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेंगे, चेक इन ज़रूर करना। अब मैं ले रही हूँ रेड शेड सबसे पहले। तो इस तरीके के फ्लैट शेडर ब्रश को मैं थोड़ा स्प्रे करूँगी। किससे? हम्म, सेटिंग स्प्रे से, क्योंकि इससे अच्छे से लास्ट कर जाते हैं ये आई शेडो, तो इसी वजह से ये एक हैक है, तो आप ट्राई कर सकते हो। तो ये सच में बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है, मैं बोल रही हूँ यहाँ। तो इसको मैंने अच्छे से अप्लाई कर दिया है रेड कलर को अपने आईलिड्स में, और अब इसको ब्लेंडिंग करेंगे क्योंकि ब्लेंडिंग सच में बहुत ज़्यादा मैटर करता है, नहीं तो क्रीज लाइन वगैरह दिखती है जो कि अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ मैंने ब्लेंडिंग कर दी है कंप्लीट रेड कलर की। और अब नेक्स्ट लेंगे कंसीलर, और कंसीलर को इस तरीके से अपने आईज़ में अप्लाई करेंगे। कंसीलर मैं अप्लाई क्यों कर रही हूँ, ताकि जो और पिगमेंट्स और आई शेडो मैं अप्लाई करूँगी ना तो वो अच्छे से खिल के आए, उनका कलर, है ना। और यहाँ मैंने ब्लेंडिंग कर दी है, डन डन डन। अब मैं लूँगी इसी पैलेट से ये मरून कलर का शेड है ये, तो इसको अप्लाई करेंगे अपने आउटर we corner में इस तरीके से, जैसे मैं अप्लाई कर रही हूँ तो ऐसे ही आपको भी करना है। और ये रेड I look इस karwachauth में तो बहुत ज़्यादा सही लगेगा, तो आप इसको ट्राई कर सकते हो इस लुक को, है ना। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना इस I look को, बहुत ज़्यादा इजी है, ज़्यादा टफ नहीं है और अच्छे से हो भी जाता है। अब नेक्स्ट मैं ले रही हूँ एक शेड जो कि है गोल्डन। तो आज के दिन गोल्डन कलर तो बनता ही बनता है। तो ये है एक पिगमेंट जो कि इतना पिगमेंटेड है कि मैं क्या ही बताऊँ। तो इस आई शेडो पैलेट में इतनी अच्छी चीज़ होना मेरे को लगा नहीं था बट मिल गया। तो आप ज़रूर से ज़रूर बाय करना। इससे रिलेटेड मैंने फुल रिव्यू दिया है इस आई शेडो पैलेट से रिलेटेड, तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा, चेक इन ज़रूर करना। तो यहाँ मैंने गोल्ड जो पिगमेंट है वो अप्लाई कर दिया, उसको हल्का सा ब्लेंड करेंगे, है ना, ताकि क्रीज वगैरह ना आए। और नेक्स्ट मैं लूँगी एक पर्पल शिमरी शेड इस तरीके का, और इसको मैं मिडिल पे अप्लाई करूँगी आइज़ के, ताकि दोनों का जो जॉइंट होता है ना वो लगे, ये कलर मतलब ओवर ना लगे और ऐसा ना लगे क्रीज वगैरह, है ना। तो इसीलिए मैं इसको अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ अपने आइज़ पे। और यहाँ हो गया डन। आप चाहो तो लाइनर यूज़ कर सकते हो, मैंने नहीं किया है, यहाँ मैं बोल रही हूँ मैंने नहीं किया है। तो I look हो गया कंप्लीट, सिंपल सा है और अच्छा भी लगेगा डेफिनेटली। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ फाउंडेशन। तो फाउंडेशन के लिए मैं दो चीज़ें मिक्स करूँगी, एक फाउंडेशन है स्टे क्वर्की का एंड नेक्स्ट है सी वी वी का। तो दोनों को जब मैं मिक्स करती हूँ ना तो मेरा शेड बन जाता है। तो ये है मेरा शेड जो कि आपको अभी थोड़ा ओवर लगेगा बट ये ऑक्सीडाइज हो जाता है। तो अच्छे से इसको ब्लेंड करना है। ब्लेंड करोगे तो अच्छे से फेस मतलब सही लगेगा, क्रीज लाइन वगैरह नहीं आएंगी। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ कंसीलर अपने जो डार्क एरिया है आइज़ के नीचे जो दिख रहे हैं आपको, है ना, तो उसको हाइड करने के लिए मैं कंसीलर अप्लाई करूँगी। और ये है कंसीलर एन वाई बे का, मैंने आपको बताया था। और इसको भी अच्छे से ब्लेंड कर देंगे और डन। अब है बारी सेट करने की। सेट करने के लिए मैं कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ कर रही हूँ और ये जो सारे प्रोडक्ट है ना ये अंडर 150 में आते हैं, तो आप इनको परचेज़ कर सकते हो। जैसे फेस्टिव सीज़न आ गया है ना तो उसी वजह से। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी ब्लश। ब्लश के लिए मैं पिंक एंड ब्राउन कलर का जो ब्लश है उन दोनों को मिक्स करके अप्लाई करूँगी। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ हाइलाइटर, और ये दोनों चीज़ ब्लश एंड हाइलाइटर एक ही पैलेट से मैं यूज़ कर रही हूँ। एंड यहाँ हो गया डन, डना डन डन। और अब मैं थोड़ा अपने लिप्स को मॉइस्चराइज़ कर रही हूँ। एंड then मैं यूज़ कर रही हूँ स्टे क्वर्की की लिपस्टिक, ये न्यूड कलर की है और इसका प्राइस है I guess two fifty rupees. हाँ, ये मिनीस में आती है और अफोर्डेबल भी है, तो डन। तो अब आते हैं हेयर स्टाइल पे, और ये क्विक हेयर स्टाइल है, दो मिनट में आपका बन जाएगा। तो इसके लिए आपको इस तरीके से अपनी वन साइड के बाल लेने हैं और उसके नीचे वाले जो स्टैंड है उन दोनों को ट्विस्ट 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 करना है इस तरीके से। और हाँ, बहुत ज़्यादा इजी है, अच्छे से बन भी जाएगा। अगर आपको ब्रेड बनानी भी नहीं आती तो ये वाला हेयर स्टाइल आपके लिए बहुत सही रहेगा, एक बार ट्राई ज़रूर करना। तो हेयर स्टाइल हो गया है डन। इसी तरीके से मैं दूसरे साइड भी करूँगी, इस साइड। तो ये हो गया डन हेयर स्टाइल। तो ये भी आप कैरी कर सकते हो आज के दिन, क्योंकि आज का दिन बहुत स्पेशल है आप सभी के लिए, जो कि न्यूली ब्राइड हैं या फिर karwachauth का व्रत रखा है जिन्होंने, तो वो इसको ट्राई कर सकते हो। वैसे कोई भी ट्राई कर सकता है, बट स्पेसिफिकली उनके लिए क्योंकि आज karwachauth है, तो हाँ उनके लिए ये स्पेशल मेकअप है। तो मेकअप लुक हो गया डन। अब बारी है ज्वेलरीज़ की। तो यहाँ मैं सिल्वर ज्वेलरीज़ वेयर कर रही हूँ। आप चाहो तो गोल्ड ज्वेलरीज़ वेयर कर सकते हो, गोल्ड ज़्यादा बेटर लगेगी, बट मैंने एक्सपेरिमेंट किया ये, तो सिल्वर ज्वेलरी मैंने वेयर की है। एंड इसी के साथ का इयररिंग्स है, तो वो भी मैं अभी वेयर करूँगी। तो ये है टेंपल ज्वेलरी, ये दोनों मतलब इयररिंग अलग है और नेक पीस अलग है, बट ये टोटली जो होती है टेंपल ज्वेलरीज होती है, तो बहुत अच्छी लग रही है। और यहाँ हो गया है डन मेकअप लुक। और अब लेंगे रेड कलर का दुपट्टा, क्योंकि karwachauth है तो कुछ रेड रेड तो बनता है, है ना, रेड कलर की ड्रेस तो होनी चाहिए। और यहाँ हो गया है डन लुक। तो अगर आपको karwachauth से रिलेटेड शॉपिंग हॉल देखना है, मैंने मीशो का शॉपिंग हॉल आपके साथ शेयर किया जिसमें ज्वेलरीज़ भी आने वाली है, तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा, आप चेक इन कर सकते हो। और कमेंट बॉक्स में बताना लुक कैसे लगा आपको, और सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर आपको ये लुक थोड़ा भी पसंद आया है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।